हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK/GS के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन है आपका, Kanchenjunga peak is located in which state of India? Kanchenjunga चोटी भारत के कौन से राज्य में है? सिक्किम, मेघालय, महाराष्ट्र या फिर राजस्थान? तो देखिए कंचनजंगा पीक जो है ये आपके ऑप्शन नंबर ए सिक्किम राज्य में है। अगला प्रश्न है, Garo Khasi Jaintia hill is located in which state of India? अब आपको बताना है गारो खासी जैंतिया पर्वत जो है ये भारत के कौन से राज्य में है? सिक्किम, मेघालय, महाराष्ट्र या फिर राजस्थान? तो देखिए गारो खासी जैंतिया हिल जो है ये है आपके ऑप्शन नंबर बी मेघालय राज्य में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, Gulf of Mannar biosphere reserve is located in which state of India? अब आपको बताना है Gulf of Mannar biosphere reserve जो है ये भारत के कौन से राज्य में है? तो देखिए पिछली क्लास में हमने डिस्कस किया था Gulf of Mannar marine national park, तो ये कहाँ था आपका? तमिलनाडु में। तो ये बायोस्फीयर रिजर्व भी कहाँ है? Tamil Nadu. Option number A correct हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, what was the other name of Bimbisara? Bimbisara का दूसरा नाम क्या था? एकारत, शालीमार, श्रेणिका या फिर वेनिकम? तो देखिए बिम्बिसार का जो दूसरा नाम था ये था आपका ऑप्शन नंबर सी श्रेणिका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। When did the battle of Hydaspes take place? Hydaspes का युद्ध कब हुआ था? 326 BC, 346 BC, 350 BC या फिर 421 BC? तो देखिए हिडस्पेस का जो युद्ध हुआ था ये कब हुआ? ऑप्शन नंबर ए 326 BC। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who developed carbon dating system? Carbon dating system को किनके द्वारा डेवलप किया गया? Herodotus, William Jones, William Hegel या फिर विलियम लिबी? देखिए कार्बन डेटिंग सिस्टम जो है ये डेवलप किया गया option number D Willard Libby के द्वारा। ठीक है, विलियार्ड लिबी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, the famous Gayatri Mantra is addressed to. अब आपको बताना है प्रसिद्ध गायत्री मंत्र किससे संबोधित किया जाता है इनमें से? इंद्र, वरुण, सावित्री या फिर पशुपति? तो देखिए अगर बात करें गायत्री मंत्र कौन से वेद के अंदर आता है तो ये भी आपको याद रखना है ऋग्वेद, जो कि आपका सबसे पुराना वेद है। और अगर बात करें कि ये किससे एड्रेस्ड किया जाता है तो आपका option number C Savitri correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, the constituent assembly was set up in. अब आपको बताना है संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? 1945, 1946, 1947 या फिर 1950? तो देखिए कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को कब सेटअप किया गया? इन the year 1846, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the term fourth state is used for. यहाँ पे जो टर्म यूज़ किया गया है फोर्थ स्टेट, वो किसके लिए यूज़ किया गया है? द एग्जीक्यूटिव के लिए, पार्लियामेंट के लिए, जुडिशरी के लिए या फिर प्रेस एंड न्यूज़पेपर्स के लिए। ये जो टर्म है फोर्थ स्टेट, ये यूज़ किया गया है द प्रेस एंड न्यूज़पेपर के लिए। अगला क्वेश्चन है under which list economic planning comes. कौन से लिस्ट में इकोनॉमिक प्लान्स आता है? Concurrent list, state list, union list या फिर टेरिटरी लिस्ट। तो देखिए इकोनॉमिक प्लानिंग जो है ये आता है आपका option number A concurrent list में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है the money supply in India is controlled by. Bharat में जो मनी का सप्लाई होता है तो वो किन के द्वारा कंट्रोल किया जाता है, कौन से बैंक के द्वारा? पं-, Punjab National Bank, State Bank of India, Reserve Bank of India या फिर ग्रामीण बैंक ऑफ इंडिया। तो देखिए इंडिया में जो मनी सप्लाई होता है वो कंट्रोल किया जाता है आरबीआई के द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन है agriculture is comes under which sector of economic activity. आपको बताना है एग्रीकल्चर जो है ये इकोनॉमिक एक्टिविटी के कौन से सेक्टर में आता है? प्राइमरी सेक्टर में आता है, सेकेंडरी में, टर्शियरी में या फिर बायलेटरल सेक्टर में। तो देखिए एग्रीकल्चर जो है ये आता है आपका कौन सा सेक्टर में? ये आता है आपके option number A primary sector में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए। Which is the oldest stock exchange in Asia. Bharat का, सॉरी भारत का ही नहीं, हमारा जो महाद्वीप है एशिया जिसमें हम रहते हैं, तो आपसे पूछ रहा है कि एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? Bombay stock exchange, Calcutta stock exchange, national stock exchange या फिर शंघाई स्टॉक एक्सचेंज। तो देखिए सबसे पुराना कौन सा है स्टॉक एक्सचेंज? आपका है option number A Bombay stock exchange, जिसकी स्थापना हुई इन द ईयर 1875, 1875। अगला क्वेश्चन है what is the other name of tertiary sector. Tertiary sector का दूसरा नाम क्या है, ये आपको बताना है। Public sector, primary sector, service sector या फिर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर। तो टर्शियरी सेक्टर का दूसरा सेक्टर का नाम क्या है? यह है आपका option number C primary sector. ठीक ही करता हूँ मैं, ठीक है। 14 का हो जाएगा आपका option number C. Um, tertiary sector का दूसरा नाम क्या है? सर्विस सेक्टर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गोल्डन रिवॉल्यूशन का संबंध किससे है? Golden revolution is related to jute, agriculture, machinery product या फिर हॉर्टिकल्चर एंड हनी।
तो देखिए गोल्डन रिवॉल्यूशन जो है इसका संबंध किससे है? Option number D horticulture and honey से। अगला क्वेश्चन है, which state government has launch मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना? कौन से राज्य सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना लॉन्च किया गया? असम, केरल, हिमाचल प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश? तो देखिए करंट अफेयर से भी मैं आपके लिए हर वीडियो में एटलीस्ट तीन से चार क्वेश्चन या फिर पांच क्वेश्चन भी लेके आता हूँ, ताकि मैं करंट अफेयर के वीडियोस आपके लिए नहीं लाता हूँ, लेकिन मुझे जो लगता है जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको मैं कवर अप कर लेता हूँ। तो आपको बताना है कौन से स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना लॉन्च किया गया, तो ये आपके मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया। अगला क्वेश्चन है, which state government has launch technology transfer scheme? कौन से राज्य सरकार के द्वारा टेक्नोलॉजी ट्रांसफर स्कीम को लॉन्च किया गया? असम, केरल, हिमाचल या फिर मध्य प्रदेश? तो देखिए ट्रांस टेक्नोलॉजी ट्रांसफर स्कीम जो है ये केरल के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, the book Neela Darpan is written by, Neela Darpan किताब किनके द्वारा लिखा गया है? अरविंद उपाध्याय, दीनबंधु मित्र, महात्मा गांधी या फिर एम के त्रिपाठी। ये जो बुक है ना नीला दर्पण, ये लिखा गया है ऑप्शन नंबर बी दीनबंधु मित्र के द्वारा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Who is the author of Bandi Jeevan? Bandi Jeevan के लेखक कौन है? अरविंद उपाध्याय, अरबिंदो घोष, महात्मा गांधी या फिर सचिंद्र नाथ सान्याल। बंदी जीवन के जो ऑथर हैं ये हैं आपके Sachindra Nath Sanyal. And the last question is who was sorry when was world wetlands day? आपको बताना है वर्ल्ड वेटलैंड्स डे हर साल कब मनाया जाता है। तो ये हर साल आपके दो फरवरी को मनाया जाता है और इसका थीम क्या था इस बार का? It's time for wetland restoration. ठीक है, तो वीडियो को ही एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।